हेलो दोस्तों, हमारे YouTube channel T S tailor point की इस नए वीडियो में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज हम सिखाने वाले हैं छोटे बच्चे की हाफ़ शर्ट की cutting किस तरह से करते हैं। इससे पहले दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी आल पे रख ले ताकि हमारे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले शर्ट का नाप देख लेते हैं। लंबाई है सत्रह, सीना बाईस, शोल्डर बारह, आस्तीन साढ़े चार इंच, मोहरी आठ इंच और कालहर ग्यारह इंच। तो इन्हीं नापों से दोस्तों आज हम छोटे बच्चे की हाफ़ शर्ट की cutting करेंगे। सबसे पहले दोस्तों हमने यहाँ पर कपड़ा कितना लिया है, यहाँ पर हम नाप के दिखा देते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ से हम इंची टेप को रखेंगे और इस तरह से हम कपड़े को नाप के दिखाएँगे यहाँ पर। तो यहाँ पर हमने कपड़ा लिया हुआ है दोस्तों, ये देखिए एक मीटर और चार पॉइंट। तो, तो आज दोस्तों यहाँ पर हम एक मीटर और चार पॉइंट में हाफ़ शर्ट की cutting करेंगे छोटे बच्चे की। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर एक सीधी लाइन करेंगे। लंबाई है सत्रह इंच, तो यहाँ पर एक इंच प्लस करेंगे और अट्ठारह इंच पे लंबाई का निशान लगाएँगे। तो ये देखिए इस तरह से हम इंची टेप को रखेंगे और यहाँ पर अट्ठारह इंच पे लंबाई का निशान लगाएँगे। एक निशान यहाँ पर और लगाएँगे। इसके बाद हम प्लेट का निशान लगाएँगे। तो यहाँ से हम कोर से डेढ़ इंच लेंगे प्लेट के लिए। इसके बाद शोल्डर डाउन का निशान लगाएँगे। शोल्डर है बारह इंच, तो यहाँ पर हम डेढ़ इंच डाउन करेंगे। और यहाँ पर हम आर्म होल का निशान लगाएँगे। यहाँ पर हम आर्म होल का निशान सीना के हिसाब से लगाएँगे। तो हमारा जो शर्ट का सीना है बाईस इंच है, तो बाईस का चौथा हिस्सा करेंगे तो साढ़े पाँच इंच। तो यहाँ पर आर्म होल का निशान हम साढ़े पाँच इंच रखेंगे। यहाँ पर कॉलर का निशान लगाएँगे। कॉलर है ग्यारह इंच, तो यहाँ पर हम दो इंच लेंगे। तो इस निशान से ये देखिए यहाँ पर हम दो इंच पे निशान लगाएँगे। यहाँ पर भी दो इंच लेंगे और ऊपर से नीचे जो हला रहता है उसके लिए यहाँ पर हम सवा दो इंच लेंगे। इसके बाद यहाँ पर शोल्डर का निशान लगाएँगे। शोल्डर है हमारा बारह इंच, तो बारह का हाफ करेंगे तो छह इंच। तो यहाँ से हम छह इंच लेंगे और हाफ इंच यहाँ पर दबाव के लिए लेंगे। इसके बाद शोल्डर का हाफ यहाँ पर भी निशान लगाएँगे छह इंच और इसके बाद अंदर की तरफ हाफ इंच लेंगे, ये देखिए इस तरह से। इसके बाद सीना का निशान लगाएँगे। सीना है बाईस इंच, तो बाईस का चौथा हिस्सा करेंगे तो साढ़े पाँच। और ये बच्चे का शर्ट है दोस्तों, तो यहाँ पर हम दो इंच लूजिंग देंगे, तो दो इंच लूजिंग देंगे तो साढ़े सात इंच। तो यहाँ पर हम इस निशान से साढ़े सात इंच रखेंगे। जितना हम सीने पे निशान लगाए हैं उतना ही यहाँ पर भी लगाएँगे बॉटम में।
यहाँ पर हम हाफ़ इंच इस तरह से निशान लगाएँगे और यहाँ से आर्म होल को राउंड करेंगे। कॉलर को भी इस तरह से हम राउंड कर लेंगे। इसके बाद यहाँ से ये देखिए दो से डेढ़ इंच तक हम इस तरह से हम निशान लगाएँगे और इसको ओपन शेप देंगे। ये देखिए इस तरह से हम ओपन शेप दे देंगे। यहाँ पर इस तरह से कट लगाएँगे प्लेट के पास। इसके बाद यहाँ पर बैक पार्ट की cutting करेंगे। ये देखिए सबसे पहले हम कोर को छोड़ देंगे क्योंकि हमारा जो शर्ट का कोर है बहुत ज़्यादा चौड़ा है, तो यहाँ पर हम कोर को छोड़ देंगे। और यहाँ पर हम जितना हम फ्रंट में सीने का नाप लिए हैं उससे हाफ़ इंच कम करके यहाँ पर निशान लगाएँगे। तो यहाँ से रखेंगे इंची टेप को, हमने सीना लिया था साढ़े सात इंच, तो यहाँ पर हम हाफ़ इंच माइनस करेंगे तो सात इंच, तो यहाँ पर हम सात इंच पे निशान लगाएँगे इस तरह से। उसके बाद जहाँ पर हम निशान लगाए हैं उसको इस तरह से पकड़ेंगे और ये देखिए इस तरह से हम फोल्ड कर लेंगे। इसके बाद फ्रंट को रखेंगे इसके ऊपर और यहाँ पर हम सबसे पहले शोल्डर ज्वाइंट के लिए बैक पार्ट डाउन का निशान लगाएँगे। तो यहाँ पर हम दो इंच ही रखेंगे। ये देखिए इस तरह से दो इंच पे निशान लगाएँगे और इस निशान को यहाँ पर हम किनारे पे रखेंगे। यहाँ पर बैक में हम शोल्डर का निशान लगाएँगे। शोल्डर का हाफ़ होगा छः और हाफ़ इंच प्लस करेंगे तो साढ़े छः इंच, तो यहाँ से हम साढ़े छः इंच लेंगे। ये देखिए इसको इस तरह से सीधा करेंगे और यहाँ पर हल्का राउंड कर लेंगे। यहाँ पर बॉटम में भी इस तरह से हम निशान बना लेंगे पहले। यहाँ पर बॉटम की जब cutting करेंगे तो हल्का सा इसको छोड़ते हुए cutting करेंगे। ये देखिए दो सूट छोड़ देंगे। यहाँ पर सेंटर का कट लगाएँगे। तो ये देखिए दोस्तों इतना कपड़ा हमारे पास बचा हुआ है। यहाँ पर हम इसके बाद आस्तीन की cutting करेंगे। तो इस तरह से हम डबल करके फोल्ड कर लेंगे।
उसके बाद एक बार और फोल्ड करेंगे। यहाँ पर हम सबसे पहले एक से डेढ़ इंच यहाँ पर इस तरह से हम निशान लगाएँगे, क्योंकि यहाँ पर हम बॉटम को फोल्ड करेंगे, हाफ़ आस्तीन है तो। आस्तीन की लंबाई है साढ़े चार इंच तो हाफ़ इंच प्लस करेंगे तो पाँच इंच तो इस निशान से हम पाँच इंच लेंगे। यहाँ पर भी इस तरह से पाँच इंच पे निशान लगाएँगे। यहाँ पर हम आर्म होल डाउन करेंगे, यहाँ पर हम दो इंच डाउन करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आर्म होल का निशान लगाएँगे तो हम आर्म होल लिए थे साढ़े पाँच इंच तो यहाँ से हम साढ़े पाँच इंच रखेंगे और इस तरह से इसको राउंड करेंगे। मोहरी यहाँ पर हम लेंगे आठ इंच हमारा मोहरी है तो यहाँ पर आठ का हाफ़ करेंगे तो चार इंच तो यहाँ से हम चार इंच पे निशान लगाएँगे। और ये देखिए इसको इस तरह से हम सीधा करेंगे, यहाँ से इसको तिरछा करेंगे। यहाँ पर एक से डेढ़ इंच ये देखिए इस तरह से निशान बनाएँगे और इस तरह से सीधा कर लेंगे। यहाँ पर इस तरह से कट लगाएँगे सेंटर का और यहाँ पर भी इस तरह से कट लगाएँगे। इसके बाद ये देखिए एक साइड को हम इस तरह से डाउन करेंगे। यहाँ पर शोल्डर की कटिंग करेंगे क्योंकि ये बच्चे का शर्ट है तो यहाँ पर हम डबल शोल्डर की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर हम डबल शोल्डर की कटिंग एक साथ करेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हम डबल करके फोल्ड कर लेंगे और ये हमारा जो फ्रंट का कपड़ा यहाँ पर बचा हुआ था उसका कपड़ा है ये। इसके बाद इस तरह से एक बार और फोल्ड करेंगे। सबसे पहले शोल्डर की चौड़ाई का निशान लगाएँगे। हमने डाउन किया था बैक पार्ट को दो इंच तो यहाँ पर हम दो इंच प्लस करेंगे और चार इंच भी इस तरह से निशान लगाएँगे। सेम निशान यहाँ पर भी लगाएँगे चार इंच। यहाँ पर लंबाई का निशान लगाएँगे यहाँ से यहाँ तक तो शोल्डर की लंबाई है बारह इंच तो बारह का हाफ़ करेंगे छः और हाफ़ इंच प्लस करेंगे तो साढ़े छः इंच तो यहाँ से हम साढ़े छः इंच लेंगे। सेम निशान यहाँ पर भी लगाएँगे साढ़े छः इंच और यहाँ पर हम दो सूत एक्स्ट्रा लेंगे। इसके बाद कॉलर का निशान लगाएँगे, हमने फ्रंट में कॉलर लिया था दो इंच तो यहाँ पर हम दो सूत प्लस करेंगे और सवा दो इंच पे निशान लगाएँगे। अब दो सूत क्यों प्लस करेंगे दोस्तों? क्योंकि हमने यहाँ पर दो सूत यहाँ पर एक्स्ट्रा निशान लगाया हुआ है, इसलिए हम यहाँ पर दो सूत प्लस करेंगे। एक निशान यहाँ पर भी लगा लेंगे और यहाँ से ऊपर की तरफ़ सवा इंच पे एक और निशान लगाएँगे।
इसके बाद यहाँ पर जब शेप देंगे तो राउंड फंटी से इस तरह से शेप देंगे। यहाँ पर कॉलर को इस तरह से हम राउंड करेंगे। यहाँ पर इस तरह से सेंटर का कट लगाएँगे, नीचे की तरफ़ भी लगाएँगे। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने दो शोल्डर की एक साथ cutting की है। ये देखिए इस तरह से इसको हम यहाँ से इस तरह से अलग कर लेंगे cutting करके। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने दो शोल्डर की एक साथ cutting की है।